नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। काफ़ी बच्चों की क्वेरी थी, कई सारे फ़ोन आ रहे थे, सभी बच्चे पूछ रहे थे सर फॉर्म फिल करते समय कुछ गलतियां हो जा रही हैं, तो आपसे जो गलतियां हो रही हैं उसको अवॉइड मत करिए और कोशिश करिए कि आप अपना फॉर्म खुद जाकर साइबर कैफ़े में फिल करिए। अगर आप साइबर कैफ़े वाले के हवाले फॉर्म रख देते हो तो कहीं ना कहीं आपको आगे चल के दिक्कत सहना पड़ेगा, इसलिए बहुत सावधानी से अपने फॉर्म को फिल करिए। इसी सिलसिले में कि जो आप लोग गलतियां कर रहे हो, आप लोग कुछ लोग फोन करके भी पूछ रहे थे कि सर यहाँ पर हमारा सर्टिफिकेट नंबर, सीरियल नंबर नहीं है, हम क्या फिल करें, O level की जगह क्या लगाएं, हमने बीसीए किया है तो क्या तीनों साल का मार्कशीट लगाएं, का नंबर लगाएं या किसका लगाएं, सर्टिफिकेट नहीं है, डिग्री नहीं है। तो उस क्रम में मैं आपको बता दूं कि कैसे आपको करना है, ये ध्यान रखिएगा। सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर जो आप लोग UPSI ASI का जो फॉर्म फिल करना चाहते हैं, दोनों का COMPUTEROPERATOR में भी वही प्रोसीजर है, ये ध्यान रखिएगा। एक बात ध्यान रखिए, जब यहाँ पर गोपनीय और सहायक निरीक्षक लिपिक और सहायक वाला है, एसआई और एसआई वाला, जब आप इसको क्लिक करते हैं, यहाँ अप्लाई करने की जो लिंक आती है, तो जब अप्लाई करने की जो लिंक आएगी आपको फॉर्म कैसे फिल करना है, तो यहाँ सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट डेट्स दिया है, यहाँ वैकेंसी के बारे में बताया है, how to apply बताया है। How to apply में जब जाएंगे आप तो यहाँ बोला है आपसे क्या करना है कि सबसे पहले प्राइमरी रजिस्ट्रेशन आपको करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे आप लॉगिन करोगे तो आपसे ओटीपी का एक्टिवेशन मांगेगा, वेरिएशन मांगेगा, वेरिफिकेशन मांगेगा। जब ये हो जाएगा तो सीधे पेमेंट करना है, फोटो अपलोड करना है और फॉर्म को प्रिंट कर लेना। मतलब मेन आपको जो फॉर्म में फिल करना है वो यहीं पर करना है, प्राइमरी रजिस्ट्रेशन में करना है। बाकी आपको पेमेंट करना है और फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है। फोटो आपका व्हाइट बैकग्राउंड में होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, व्हाइट बैकग्राउंड में आपका फोटो होना चाहिए और कोशिश करिएगा कि लेटेस्ट फोटो हो तो चल जाए, ठीक है। व्हाइट बैकग्राउंड में रखिएगा, बहुत कलरफुल मत रखिएगा, कलर फोटो रहे मगर बैकग्राउंड पीछे का व्हाइट रहे। फिर एप्लीकेशन जरूर प्रिंट कर लीजिएगा। अब सबसे बड़ी बात है, ओटीपी कुछ लोगों में नहीं आ रही है, तो ओटीपी नहीं आने का एक कारण आपके अंदर, आप में मोबाइल में रिचार्ज भी हो सकता है, तो आप अपना टॉपअप भी करा लीजिएगा, दस रुपये का ओटीपी मतलब वो टॉपअप कर लीजिएगा। बैलेंस, कभी-कभी कुछ ओटीपीज जो होते हैं वो बैलेंस पर डिपेंड करता है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। वो टेक्निकली कटता नहीं है लेकिन जरूरी होता है।
अब अगर हम बात करें यहां पर अप्लाई करेंगे जब आप, ठीक है, क्या करेंगे आप, जब अप्लाई करेंगे यहां पर अप्लाई ऑनलाइन एप्लीकेशन पे, तो आपके सामने जो डिटेल खुल के आएगा वो यहां ध्यान देखिए, आपको यहां पर अपना नाम फिल करना है, ठीक है, अपना अंतिम नाम फिल करना है, आवेदक का पूरा नाम, ठीक है, यहां आज आपको डालना है। जब पहला नाम और अंतिम नाम, जैसे राहुल सिंह है तो राहुल यहां डालेंगे, सिंह यहां डालेंगे, ठीक है, ऐसे ही यहां पर पूरा आप राहुल सिंह करोगे। फिर जन्म तिथि आपको डेट डीओबी आपको डालनी है, किस तरह डालनी है यहां से चूज करके डालोगे, पहले डेट, मंथ और ईयर। फिर पिताजी का नाम डालना है, माताजी का नाम डालना है। उसके बाद से आप अपना जेंडर यहां पर बताओगे, मोबाइल नंबर दोगे, मोबाइल नंबर सही भरिएगा जिस पे ओटीपी आता हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। ईमेल आईडी आप डालिएगा वही जो ईमेल आईडी आपका चल रहा हो, रिश्तेदारों की ईमेल आईडी मत डालिएगा। फिर यहां पर अपना आधार नंबर, ठीक, ईमेल आईडी यहां पर आपको वही बोला, ईमेल आईडी को कंफर्म करना है, मोबाइल नंबर कंफर्म करना है, दो दो बार आपसे बोला ना, मोबाइल नंबर कंफर्म करना है, ईमेल आईडी, ईमेल आईडी, इसीलिए आप अपनी ईमेल आईडी किसी और की मत डालिएगा। अदर इंफॉर्मेशन में क्या आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं, तो निवास प्रमाण पत्र आपका कोई पुराना भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। तो आप यहां पर क्या कर देंगे, जैसे ही यस कर देंगे, यस कर देंगे तो यहां आपसे पूछता है क्या आप S C, S T, OBC, W S श्रेणी के अंतर्गत आरक्षण या आयु में छूट का लाभ लेना चाहते हैं, तो अभी सर्टिफिकेट आपसे अपलोड नहीं कराएगा, लेकिन सभी लोग अपना जो भी, चाहे एस सी एस टी का है, ओबीसी का है, चाहे ईडब्ल्यूएस का है, कोई भी डॉक्यूमेंट फॉर्म के लास्ट डेट के बाद मत बनवाइएगा, फॉर्म के लास्ट डेट से पहले का होना चाहिए, ठीक है। मैंने कहा था कि ओबीसी सर्टिफिकेट चाहे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जो है वो आपका रिसेंट ईयर का हो, मतलब आपका फाइनेंशियल ईयर जो चल रहा है 2023-24 वाला, इसका हो तो उचित रहेगा। तो यहां पे आप सेलेक्ट कर सकते हो अगर आपको रिजर्वेशन चाहिए तो। बाकी आप गृह जनपद अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा कि आपका जनपद क्या है, ठीक है। आपको रिजर्वेशन चाहिए नहीं चाहिए तो नो कर लीजिए। बाकी आप जो भी गृह जनपद सेलेक्ट करना चाहते हैं सेलेक्ट कर लीजिएगा। कैटेगरी आप सेलेक्ट कर लीजिएगा कि जनरल में आते हैं। ये जब सेलेक्ट करने के बाद आप यहां पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, कोई भी सर्टिफिकेट आपको अपलोड नहीं मांगा है। अब यहां पर आपको क्या करना है, अपना एजुकेशन सर्टिफिकेशन वाला जो पार्ट है वो भरना है। इसमें बहुत सारी गलतियां ये हो रही हैं बच्चों से, मैं एक बार बता दे रहा हूं आपसे कि क्या कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। O level के समकक्ष वाले में हाई स्कूल और टेंथ प्लस स्कूल, तो हाई स्कूल आप सभी पास हो बोर्ड लिख देना, यूपी बोर्ड से हो तो यूपी बोर्ड लिख देना, सीबीएसई से हो तो सीबीएसई लिख देना। किस साल पास किए, मंथ और ईयर ऑफ पासिंग, महीना उसमें लिखा रहता है किस साल आपने पास किया, जून मई में आपका रिजल्ट आता था तो वही मई के साथ आप रिजल्ट लिख दीजिएगा।
उसके बाद से रिजल्ट में आप क्लिक करेंगे तो आप पास और फेल रिजल्ट स्टेटस बता दीजिएगा, नंबर बता दीजिएगा। जैसे कुछ बच्चे होते कहते हैं सर मैं रिजल्ट में एक सब्जेक्ट में फेल था, मेरे रिजल्ट में पास लिखा हुआ है, तो वो आप पास हो, वो फेल नहीं कहलाएगा कि अगर आप किसी सब्जेक्ट में फेल हो तो आपका रिजल्ट किसका स्टेटस पास है तो पास ही करिएगा यहां पर। उसके बाद से यहां रोल नंबर आप अपना डाल दीजिएगा, हाई स्कूल का रोल नंबर क्या है और हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट या मार्कशीट का सीरियल नंबर, समझ रहे हो। यहां क्या बोला है, certificate, marksheet, serial number, कुछ भी जो भी हो। तो जैसे आपके हाई स्कूल में सनद जिसको बोलते थे, वो सर्टिफिकेट हाई स्कूल का पासिंग वाला मिलता था, उसका आप नंबर डाल सकते हो, या मार्कशीट के ऊपर सीरियल नंबर होता उसका नंबर डाल सकते हो। कोई दोनों में से डाल सकते हो, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आपके पास आपका सनद है जिसको सर्टिफिकेट कहते हैं कि आप टेंथ पास हो, मिलता है फोटो के साथ, उसमें सर्टिफिकेट नंबर होता है, उसे डाल दीजिएगा। अगर वो नहीं है तो मार्कशीट का जो नंबर होता है उसको डाल दीजिएगा, सीरियल नंबर, ये ध्यान रखिएगा। ठीक, उसके बाद से इंटरमीडिएट का आता है तो यहां भी वही बोर्ड, पासिंग ईयर कौन सा था, पास स्टेटस, रोल नंबर और वही सर्टिफिकेट नंबर आपको डालना है। ग्रेजुएशन में आपने ग्रेजुएशन किया है तो बता दीजिए ग्रेजुएशन में आपने कौन सा किया है, वो यहां पर आप स्ट्रीम चूज कर लीजिए कि आप ग्रेजुएशन क्या किए हैं। PG diploma in accountancy and equivalent, मतलब ये उनके लिए है, ये इन बच्चों के लिए है जो अकाउंटेंट में एसआई एएसआई का फॉर्म है ना ये, तो एएसआई अकाउंटेंट के लिए आपको क्या चाहिए, बीकॉम चाहिए या एमकॉम चाहिए, है ना। तो वो अगर आपने किया है, पीजी किया है, कोई डिप्लोमा किया है अकाउंटेंसी में, तो वो आप यहां पर भर दीजिएगा, उसका पूरा डिटेल सर्टिफिकेट नंबर आप यहां डाल दीजिएगा, जो भी सर्टिफिकेट होगा अकाउंट वालों के लिए है। अगर किसी ने सिंपल ग्रेजुएशन किया है तो देखो सिंपल ग्रेजुएशन में तो आप बीकॉम, जैसे बीकॉम आप यहां पे डालोगे, अगर मास्टर हो एमकॉम से या आपने ग्रेजुएशन के साथ कोई पीजी डिप्लोमा किया है अकाउंटेंसी में, मान लो आपने बीए किया, बीए सिंपल किया और आपने एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कर लिया, किससे, आपने अकाउंटेंसी से, तो आप यहां अकाउंटेंसी वाला डिप्लोमा डाल दोगे तो आप अकाउंट के लिए एलिजिबल हो जाओगे। आपने बीए भला ही आर्ट साइंस से किया हो, उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो ग्रेजुएशन में जैसे अब बीकॉम एमकॉम वाले क्या है, तो बीकॉम वाले बच्चों अगर एमकॉम नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, आप इसको छोड़ भी सकते हो, ठीक है। आप बीकॉम किए हो, यहां पर बीकॉम डाल देना, यहां लिखा है ना पीजी डिप्लोमा इन अकाउंटेंसी और इक्विवेलेंट, कोई बात नहीं है, आप ग्रेजुएशन में बीकॉम डाल दीजिएगा, आपका काम चल जाएगा, ठीक है, यह ध्यान रखिएगा। तो यहां पर आप फिल कर सकते हैं। फिर यहां पर यह वाला पॉइंट आता है, क्योंकि ये देखो ये कंपलसरी नहीं है फिल करना, बाकी O level सर्टिफिकेट, अगर आपके पास एमकॉम है, बीकॉम के बाद किए हो तो बीकॉम यहां फिल कर देना, एमकॉम यहां फिल कर देना, ठीक है। पीजी वैसे ये डिप्लोमा है, एमकॉम करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, आपको एमकॉम करने की जरूरत नहीं है। पीजी डिप्लोमा इन अकाउंटेंसी बोला है, तो वो डिप्लोमा मतलब आपका एक साल का, एक साल दो साल का डिप्लोमा, वो तो आपका मास्टर डिग्री हो गया। तो यहां मास्टर डिग्री नहीं है ना, तो अगर यहां पर आप ग्रेजुएशन में बीकॉम डालिएगा, मान लो किसी का ग्रेजुएशन आर्ट साइंस से है और अकाउंटेंसी में कोई डिप्लोमा किया है, तो वो अपना डाल सकता है यहां पर डिटेल, तो ये कंपलसरी उससे खास नहीं है, ये ध्यान रखिए। अब O level certificate from NIELIT society और एनी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन जो गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है एनेक्सर थ्री में, ठीक है। तो अब यहां पे आप सेलेक्ट करोगे, नीलेट का है, यहां जब सेलेक्ट करोगे तो दो ऑप्शन आता है, आ, रुक जाइए, यहां जब आप सेलेक्ट करोगे तो देखो जैसे यहां सेलेक्ट करोगे तो यहां आएगा equivalent post graduate diploma in accountancy या पीजीडीए अकाउंटेंसी के इक्विवेलेंट कोई डिग्री है तो ठीक है, नहीं है छोड़ दो। अब आते हैं यहां पर, बोला O level नीलेट से किए हो तब तो ठीक है, जो डोएक से करता है मेनली O level, नहीं किए हो तो अदर इक्विवेलेंट में डाल देना है आपको जो इक्विवेलेंट है। फिर आपको यहां पर क्या करना है, आपका किससे अप्रूव्ड है, यहां पर बोर्ड और वो दिया है ना, तो वो बोर्ड का नाम लिखना है। जैसे मान लो किसी यूनिवर्सिटी से आपने पीजीडीसीए किया है तो उस यूनिवर्सिटी का नाम लिख दो। कोई गवर्नमेंट की संस्था है, जैसे अगर मैंने कहा यूपी डेस्को, चाहे आईटीआई, चाहे पॉलिटेक्निक, तो आप यूपी पॉलिटेक्निक यहां पर लिख सकते हो, जो उसके सर्टिफिकेट में होता है बेसिकली, तो वो चीजें आप यहां पर लिखोगे। अब यहां पर अगर हम बात करें या इंस्टीट्यूट का नाम लिखोगे अगर वो ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट है तो ठीक। उसके बाद से आपका यहां पर ये क्या है, आपका नाम हो जाएगा, यहां पर डिग्री का नाम हो जाएगा, यहां पर वही बोर्ड या यूनिवर्सिटी जो भी होगा उसका नाम आपको, कि किस बोर्ड से आपको O level के इक्विवेलेंट सर्टिफिकेट दिया गया है, ये ध्यान रखिएगा। कोई गवर्नमेंट का एनजीओ है जो, ठीक है, उसके द्वारा। और मैं बार बार बोलता हूं बच्चों कि वो सर्टिफिकेट जिसको जिसको क्या नहीं प्राप्त है, खाली रजिस्ट्रेशन मिला है और गली मोहल्ले में खुला हुआ है, वो नहीं चलेगा। आपका एक सर्टिफिकेट जो गवर्नमेंट के किसी ना किसी बोर्ड के द्वारा ऑथराइजेशन हो, जैसे अगर हम कहते हैं ना स्कूल में आप पढ़ते हो तो स्कूल का नाम बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, लेकिन सबका हाई स्कूल का जो सर्टिफिकेट होता है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड से मिलता है ना। तो ऐसे ही कंप्यूटर के लिए जो कुछ बोर्ड बनाए गए हैं उनके द्वारा अगर आपकी डिग्री मिली है, जैसे डोएक, डोएक से अप्रूव्ड, नीलेट से अप्रूव्ड मार्कशीट का अगर आपके पास कोई कोर्स है तो वो चलेगा, तो यहां डालना है। उसके बाद से आप किस साल पास किए वो डालना है, रिजल्ट क्या है, पास फेल वो बताना है। अब कहते हैं बच्चे कि सर मेरे में रोल नंबर नहीं है, जैसे कुछ O level सर्टिफिकेट वाले बच्चे हैं जिनको O level है, आपके पास रोल नंबर नहीं है तो आप इनरोलमेंट नंबर डाल दो, इनरोलमेंट नंबर नहीं है तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर यहां डाल दो, ठीक है। और यहां पर बोला है प्रमाण पत्र या अंक पत्र का मार्कशीट सीरियल नंबर, मतलब कि अगर आप O level किए हो तो आपकी जो मार्कशीट मिलती है या सर्टिफिकेट आपके पास हो तो सर्टिफिकेट में भी नंबर लिखा रहता है, कुछ भी करके लिखा रहे एस यू स्लैश ये 2021 स्लैश ये, तो अगर आप लिख रहे हो तो वो कैरेक्टर नहीं लेगा, तो उस कैरेक्टर को ये मान लो आपने लिखा लाइन नहीं लिया यहां पर, ऐसी जो है ऐसे कैरेक्टर नहीं लेगा आपसे, आप देख रहे हो ये कैरेक्टर नहीं लेता है, ये कैरेक्टर अगर नहीं लिया तो आप ये ध्यान रखिएगा ओनली नंबर्स एंड अल्फाबेट्स सारे लाओ, सिर्फ नंबर और अल्फाबेट्स लगाना। जैसे कुछ कुछ मार्कशीट में आपके सर्टिफिकेट नंबर इस प्रकार से लिखा रहेगा। मान लो यूनिवर्सिटी का नाम है एस यू यूनिवर्सिटी, ठीक है, 2021 का सर्टिफिकेशन है, चौदह जीरो अंठानवे आपका नंबर है, ये सीरियल नंबर आपके सर्टिफिकेट का है। तो आप लोग एकदम सब कुछ मत लिखना, आप बस ऐसे लिख के ट्राई कर सकते हो, एस यू दो हजार इक्कीस चालीस जीरो अंठानवे है ना, ये आप लिख दोगे तो आपका ये लेगा। अदरवाइज ज्यादा हो रहा है तो आपको लास्ट का डिजिट ही आपका सीरियल नंबर वैसे होता है, ये तो बताता है आप किस साल पास किए हो, ठीक है। इस प्रकार का अगर कोई आपका सीरियल नंबर है आपके सर्टिफिकेट में या मार्कशीट में तो वही आपको फिल करना है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। उसमें या तो लिखा रहे सीरियल नंबर, मार्कशीट नंबर, कुछ भी, या सर्टिफिकेट नंबर। ये अगर किसी के पास रोल नंबर नहीं है तो रजिस्ट्रेशन या इनरोलमेंट नंबर डाल सकता है, रजिस्ट्रेशन या इनरोलमेंट नंबर। जैसे आप बीटेक किए हो, बीटेक किए हो तो बीटेक वाले में मैक्सिमम क्या होता है कि आपका रोल नंबर कई जगह बदलता रहता है कई यूनिवर्सिटियों में, लेकिन इनरोलमेंट नंबर नहीं बदलता है, वो लास्ट तक वही रहता है। तो वो केस कोशिश करिएगा, पॉलिटेक्निक हो चाहे जो भी हो, इनरोलमेंट नंबर डालिएगा जहां रोल नंबर मांगा हुआ है आपका, ठीक है। या फाइनल ईयर के मार्कशीट में आपका रोल नंबर होगा, जो फाइनल ईयर का मार्कशीट होगा, यहां पर रोल नंबर आपको कौन सा डालना है, जो फाइनल ईयर का, अगर बीटेक वाले हो चाहे कोई भी डिप्लोमा वाले हो, फाइनल ईयर का, चाहे फाइनल ईयर या कह सकते हो फाइनल सेमेस्टर का, ठीक है, फाइनल सेमेस्टर का आपको क्या डालना है, यहां पर रोल नंबर या इनरोलमेंट नंबर भी दोनों डाल सकते हो, ये ध्यान रखिएगा। अगर जिसके पास रोल नंबर है, जिसके मार्कशीट में रोल नंबर डालेगा, नहीं है किसी में तो आप अपना एनरोलमेंट नंबर डालिएगा, कोशिश करिएगा रोल नंबर डालने का। और यहां पर आपको मैंने कहा कि वही सीरियल नंबर सर्टिफिकेट का होता है, ऊपर वैसे भी लिखा रहता है, किसी किसी में अगर कुछ लिखा ना रहे, वैसे जनरली भी लिखा रहे, ऐसे करके 2022 चालीस जीरो छियानवे ऐसा करके लिखा रहे, आपका नंबर बड़े बड़े लेटर में सर्टिफिकेट के ऊपर, तो समझ लो वही आपके मार्कशीट का सीरियल नंबर है, तो वो सीरियल नंबर लगाना है, लेकिन उसमें ये नहीं लगाना है, ये चीजें नहीं लगाना है आपको, अगर लगा होगा तो। ठीक, ये आपको समझ में आ गया। फिर अब आते हैं यहां पर O level के इक्विवेलेंट भरने के बाद Post Preference पे आते हैं। Post Preference बहुत जरूरी है। पिछली बार बहुत सारे बच्चे इसमें देखो कुछ दिक्कत होती नहीं है इससे खासा, इससे बहुत बड़ा हेडेक लेने की जरूरत नहीं अगर आपने कोई इधर उधर भर दिया। ये तभी होता है दिक्कत जब आपका एक ही नंबर पे दो लोग होते हैं और जिनका एक का प्रेफरेंस पहले मान लो मिनिस्टीरियल हो और एक का प्रेफरेंस आपका क्या हो, एसआई कॉन्फिडेंशियल हो, तो भाई मिलेगा मिनिस्टीरियल वाले को अगर सेम नंबर पे है तो। अगर आपने ऐसा कॉन्फिडेंशियल में आपका नहीं हुआ तो <coughs> जब आपके नंबर ज्यादा रहेंगे तो प्रेफरेंस का उतना बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ता है। तो पहले प्रेफरेंस में जिनको स्टेनो नहीं आती है, जिनको स्टेनो नहीं आती है, जिनको स्टेनो नहीं आती है, पहले प्रेफरेंस में आप क्या डालोगे, आप मिनिस्टीरियल डालोगे। दूसरे प्रेफरेंस में अगर आपने, है ना, आपको स्टेनो आती है चाहे नहीं आती है, तो आप स्टेनो नहीं आती तो मत भरो, मैं तो यही कहूंगा, कोई मतलब नहीं होता है प्रेफरेंस भरने का, ठीक है। तो बस मिनिस्टीरियल आप डाल सकते हो, बाकी को आप दूसरे पद में आपका बोला गया है, देखो भरना आपको है ही है, तो दूसरे में प्रेफरेंस में आपका देखो सबका बोला है ना, सभी को आपको फिल करना है, तो फर्स्ट प्रेफरेंस अपना मिनिस्टीरियल डालो, दूसरा प्रेफरेंस आप क्या डालो, कॉन्फिडेंशियल डालो, और तीसरे पद में आपको क्या बोला है, यहां पर नो का भी ऑप्शन आ रहा है। जैसे आप यहां पे करोगे, यहां नो भी डाल सकते हो। आपको लग रहा है हम क्यों डालें, क्यों फालतू में हो जाए, तो आप नो डाल सकते हो, एक आप डाल सकते हो सिर्फ मिनिस्टीरियल में। अगर आपको स्टेनो नहीं आता है, आप अकाउंटेंट से नहीं हो तो, अगर आपको स्टेनो नहीं आता है, अकाउंटेंट से नहीं हो, तो आप मिनिस्टीरियल डाल के बाकी का नो कर दो। बाकी जिसको स्टेनो आती है वो एक गलती मत करिएगा, सबसे पहले आप स्टेनो डालिएगा, क्योंकि स्टेनो वाले को टाइपिंग आएगी ही आएगी और ग्रेजुएट होगा, तो स्टेनो वाले पहले पे स्टेनो डालेंगे, दूसरे पे मिनिस्टीरियल डालेंगे, और थर्ड वाला अगर वो बीकॉम नहीं है, मतलब कॉमर्स से ग्रेजुएट नहीं है, तो वो अपना क्या करेंगे, नो कर देंगे, ठीक है। तीसरा पोस्ट वो क्या कर देंगे, आपका नो कर देंगे। जैसे यहां पर पूछा है ना कि जब आप कॉन्फिडेंशियल डाल लोगे तो पूछेगा do you have a shorthand, आपको शॉर्ट हैंड आती है तो आप यहां पर यस कर दो, ठीक है। आप यहां पर जैसे ही कॉन्फिडेंशियल डालोगे आपसे शॉर्ट हैंड का पूछेगा, कह दो यस। और यहां पर आप तीसरा पद अगर बीकॉम नहीं किए हो, आपको मतलब कॉमर्स से ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट नहीं हो, तो आप क्या कर दो, यहां पर नो कर दो। तीसरा केस ये आता है कि अगर कोई कॉमर्स वाला बच्चा है, तो कॉमर्स वाला बच्चा है तो बच्चा कॉमर्स वालों के लिए मैं यही कहूंगा कि सबसे पहले आप अकाउंटेंट चूज करना, आपके लिए यह पद बना है, आप में भीड़ कम है, अकाउंटेंट है। फिर अगर आप क्या करो, अगर आपको स्टेनो भी आती है तो सोने पर सुहागा कहा जाता है जिसको। आपको अगर एक बीकॉम किए हो और आपको स्टेनो भी आती है तो आप स्टेनो डाल दो। दूसरे नंबर पे आप क्या डाल दो, स्टेनो डाल दो। और तीसरे नंबर पे आप मिनिस्टीरियल डाल दो, तीसरे नंबर पे आप मिनिस्टीरियल डाल दो और शॉर्ट हैंड की जगह यस कर दो। ये उन बच्चों के लिए है जो कॉमर्स ग्रेजुएट हैं। कॉमर्स ग्रेजुएट के लिए प्रेफरेंस आपका ये सबसे उचित रहेगा, क्योंकि अकाउंटेंट सबसे पहले डालना। अगर आप कॉमर्स ग्रेजुएट नहीं हो, ठीक है, तब तो भैया सबसे पहले आपको मिनिस्टीरियल डालना है, अगर कॉमर्स ग्रेजुएट नहीं हो। अगर कॉमर्स ग्रेजुएट हो, आपको स्टेनो नहीं आती है, आप कॉमर्स ग्रेजुएट हो, स्टेनो नहीं आती हो, तो यहां पे कॉन्फिडेंशियल की जगह मिनिस्टीरियल कर दीजिएगा। हाँ, ये ध्यान रखिएगा। चलो यहां पर आप नो कर दीजिएगा और यहां पे जो कॉन्फिडेंशियल चूज किए थे तो मिनिस्टीरियल कर देना। अगर कॉमर्स ग्रेजुएट हो, आपको स्टेनो नहीं आती है, तो पहला प्रेफरेंस आप अकाउंटेंट डालिएगा, दूसरा प्रेफरेंस आप मिनिस्टीरियल डालिएगा, तीसरे पर नो कर दीजिएगा। अगर आप सिंपल ग्रेजुएशन हो, आपको स्टेनो आती है, तो आप क्या करना, सिंपल ग्रेजुएशन स्टेनो वालों के लिए तो मैंने पहले ही बता दिया कि भैया पहले कॉन्फिडेंशियल डाल देना और फिर आप मिनिस्टीरियल डाल देना। अकाउंट आप रखते नहीं हो तो उसको नो कर देना, ठीक है, अकाउंट आप रखते हो तो नहीं तो उसको नो कर देना। तो ये प्रेफरेंस भरना है। उसके लिए अगर किसी को कुछ दिक्कत हो जाती है, जैसे एक बच्चा था कह रहा था सर मैंने इसमें क्या किया है, अकाउंटेंट डाल दिया है पहला प्रेफरेंस, दूसरे में मैंने कॉन्फिडेंशियल डाल दिया है और यहां पर मैंने मिनिस्टीरियल डाल दिया है। चलो एक तो यह हुआ कि आपको यहां पर मिनिस्टीरियल डालना चाहिए था सेकंड प्रेफरेंस, उससे कोई असर नहीं पड़ता है, आपको स्टेनो नहीं आती कोई बात नहीं। जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराओगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपकी टाइपिंग होती है, टाइपिंग के बाद आपको जब टाइपिंग क्वालिफाई करोगे तब आपको स्टेनो के लिए बुलाया जाता है, तो आप स्टेनो में मत जाइएगा, ठीक है। हाँ, ये थोड़ा सा आपको इंपैक्ट करेगा जब आप सेम नंबर पे होंगे। मान के चलो कि एक बंदा आपका यहां थर्ड नंबर पे आपने मिनिस्टीरियल डाला है ना, और एक बंदा सेकेंड नंबर पे मिनिस्टीरियल डाला है, आपका नंबर सेम है, आपका नंबर सेम है, तो प्रेफरेंस उस बंदे को दिया जाता है, बस ये होता है। लेकिन आप पांच सात नंबर ज्यादा लेकर आओगे तो प्रेफरेंस का कोई अस्तित्व नहीं होता है, इतना ध्यान रखिएगा। आप अगर नंबर ज्यादा लेके आ रहे हो, कट ऑफ पे पड़े हुए हो, मान लो एक कट ऑफ मार्क्स है उसी पे दो लोग लटके हुए हैं, तो प्रेफरेंस वाले को वरीयता दी जाती है, ये ध्यान रखिएगा। कटअप पे जब लटके रहते हो तब, तो उससे इतना चिंता होने की बात नहीं है। अकाउंटेंट वाले हमेशा बीकॉम वाले पहला प्रेफरेंस अकाउंट वाला डालेंगे, दूसरे पर अपना वो मिनिस्टीरियल डाल देंगे, क्योंकि टाइपिंग तो उनको करनी ही करनी है, तो उनके लिए दो पोस्ट बहुत सही है। शॉर्ट हैंड आती है तो डालिए, नहीं आती है तो मत डालिए, ठीक है। चलिए, तो और कोई समस्या आपके पास हो तो वो कमेंट कर सकते हैं। बाकी यहां पर देखिए आपको क्या है, डोएक नीलेट सोसाइटी प्रमाणीकरण या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कंप्यूटर एप्लीकेशन स्नातक उपाधि या उससे आहारता प्राप्त किया। Do you have a higher certification of DOEACC NIELIT society और bachelor degree in a computer application technology higher recognise by the government. क्या आपने O level से ऊपर का कोई सर्टिफिकेशन किया? जैसे मैंने कहा कोई एक साल का डिप्लोमा किए हो तो वो O level के बराबर होता है, लेकिन अगर आपने बीसीए कर लिया, बीटेक किया है, तो ये सब चीजें क्या है, एमसीए किया है, वो हायर लेवल है ना, तो आप कह दीजिएगा हमने किया है, यस, ठीक है, आपने किया है। तो यहां पर आपको बोला गया do you have a higher certification of DOEACC NIELIT society और bachelor degree in computer applications. तो अगर आपने किया है, एक साल से ज्यादा आपने कंप्यूटर एज ए पढ़ा है अपने डिग्री में, ठीक है, बीटेक सीएसआईटी हो, बीटेक किए हो, तो वो चीजें आपको क्या करना है, यहां पर फिल करना है, ठीक है। अगर आपने बीटेक किया है तो आपको यहां पर अपना डेट ऑफ इशू सर्टिफिकेट करना है, प्रमाण पत्र वाला प्राधिकारी सर्टिफिकेट, इशू अथॉरिटी मतलब यूनिवर्सिटी का नाम और नम, नंबर ऑफ सर्टिफिकेट, प्रमाण पत्र की संख्या, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे बीटेक सीएसआईटी वाले हो गए, बीसीए वाले हो गए, कंप्यूटर में अगर आपने कोई उच्च डिग्री ले रखा है एक साल से ज्यादा की, तो आप यहां पर डाल सकते हैं एज ए प्रेफरेंस आपको कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद से बोला है यहां पर आपने अगर लॉ किया है, ठीक है, आपने अगर लॉ किया है, लॉ की डिग्री लिया है तो भर सकते हो। अगर आपने दो वर्ष तक सेना में काम किया है एटलीस्ट टू वेल का सर्विस, तो वो आप यस नो कर सकते हो। अगर आपके पास एनसीसी का कौन सा सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट है, ठीक है, तब आप यहां पर कर सकते हो, तो प्रेफरेंस के तौर पर आपको दिया जाएगा। ये प्रेफरेंस जो फॉर्म में लिखा रहता है ना कि अगर आप ये किए हो तो प्रेफरेंस दिया जाएगा, तो वो उसके लिए भरवाया जाता है। बाकी आप यहां पर अपना एड्रेस लिखिएगा और यहां पर आप प्रीव्यू एंड सबमिट कर दीजिएगा। जैसे सबमिट करेंगे फिर लॉगिन करके ओटीपी आपका वेरिफिकेशन होगा, पेमेंट होगा और फोटो सिग्नेचर अपलोड होने के बाद फॉर्म सबमिट करना है आपको। बात समझ में आ गई? तो ये प्रोसीजर आपको अपनाना है। कोई दिक्कत हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अगर कोई चीज समझ में ना आए आपको फॉर्म फिल करने में तो आप इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, आपको बता दिया जाएगा। कोई भी चीज अगर आपको समझ में नहीं आता है तो ये चीजें आप इक्यानवे उनतीस उनहत्तर सत्तर अस्सी पर कॉल कर लीजिएगा, आपको बता दिया। और जो बच्चे एसआई एएसआई की तैयारी करना चाहते हैं तो टीम Pariksha Plus के द्वारा उसका कोर्स चलाया जा रहा है। आप Pariksha Plus ऐप से जाकर जुड़ सकते हैं, ठीक है। अभी आपको एसआई एएसआई के कोर्स से जुड़ना है तो ये सात सौ निन्यानवे का कोर्स है, और COMPUTEROPERATOR का कोर्स जुड़ना है तो ये भी आपका सात सौ निन्यानवे का है। दोनों अगर आपको कॉम्बो लेना है तो ये ग्यारह सौ निन्यानवे में आपको मिल जाएगा। Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करना है, कहां से? Pariksha Plus ऐप से आपको ये सभी बैचेस मिल जाएंगे। क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, आप डेमो क्लास यूट्यूब पर देख सकते हैं। कोई समस्या हो तो इस यूट्यूब वीडियो पर कमेंट जरूर करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। तो चलिए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।